नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं जो IAS अधिकारी हैं उनके लिए, या IAS, IPS, IF, IFS, इन अधिकारियों के लिए केंद्र सरकार एक कानून में या फिर एक नियम के अंदर कुछ संशोधन करने जा रही है, जिससे जो भारत का जो फेडरल सिस्टम है उसमें कमी आ सकती है। देखिए, संघीय ढांचा को मतलब एक तरीके से उसकी संघीय ढांचा की जो पावर है वो कम करने की कोशिश की जाएगी अगर ये संशोधन हो जाता है उस नियम के अकॉर्डिंग, उस नियम के अंदर। तो हम बात करेंगे वो कौन सा नियम है, सरकार ऐसा क्यों कर रही है, क्या करने की जरूरत है ऐसी, और क्या राज्य सरकारें इस चीज का समर्थन करेंगी या फिर उसके विरुद्ध हटेंगी। तो ये सब बातें जो हैं वो हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको जानने को मिलेगा कि IAS के अंदर कौन से रूल ऐसे चलते हैं, भैया ये कैसे इनको कैडर प्रोवाइड कराए जाते हैं, कौन सा विभाग जो है वो IAS, IPS, IFS को कैडर जो प्रोवाइड करवाता है। तो ये सारी बातें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, हाल ही में ये एक विभाग है, उस विभाग का नाम है, अरे भैया कहाँ हो, हाँ, ये एक विभाग है कार्मिक एवं प्रशिक्षण प्रशिक्षण विभाग, इंपॉर्टेंट है, का, कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग, इंग्लिश में है इसका नाम department of personnel and training. ये क्या करता है, देखिए आपने UPSC का एग्जाम दिया, आपने UPSC का एग्जाम दिया, UPSC में जो तीन सेवाएं हैं जिनके अंदर ये कैडर सुविधा उपलब्ध है, एक है IAS, एक है IPS, एक है IFS, ठीक है। अब इन तीन सेवाओं के अंदर ही कैडर सुविधा प्रोवाइड की जाती है कि आपने एग्जाम दिया और आपने कहा कि देखिए मुझे एक राजस्थान में जाना है या फिर मुझे हरियाणा में जाना है या मुझे पंजाब में जाना है, आपने वो एक अपना इच्छा दर्शा दी सरकार को या केंद्र सरकार को, तो आपको जो कैडर दिया जाता है ना, वो कैडर देने का काम ये विभाग करता है, कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग जो है वो कैडर देने का विभाग काम करता है। यहां पर जो है ये IAS को तो कैडर कौन प्रोवाइड करता है, DoPT ये करता है, लेकिन IPS को, IPS को मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर और IFS को एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री जो है वो कैडर प्रोवाइड करती है। तो ये अलग अलग हो गया। तो आपको समझ में आया होगा कि कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग क्या। अब यहां पर क्या है, कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग ने राज्यों को एक बात लिखी है, वो बात ये है, केंद्र सरकार के कहने पे ही लिखी है क्योंकि केंद्र सरकार के अधीन ही ये काम करता है या फिर कहूं प्रधानमंत्री के अधीन ही ये काम कर रहा होता है। तो केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को एक बात लिखी है, देखिए भाई हम क्या है, जो Indian Administrative Service cadre rule है 1954, उसके अंदर एक रूल है, रूल नंबर 6, जो 1969 के अंदर ऐड किया गया था, और इस रूल के अंदर हम क्या है कुछ संशोधन करना चाहते हैं। बात समझ में आई क्या बोला कि राज्य सरकारों को यह बात लिखी गई है केंद्र सरकार की तरफ से, किसने लिखी है, कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग ने। क्या लिखा है कि जो Indian Administrative Service cadre rule 1954 है, जिसके अंदर एक रूल नंबर 6 है, जो क्या काम करता है ये रूल नंबर 6, रूल नंबर 6 जो है वो कैडर अधिकारी की प्रतिनियुक्ति यानी डेपुटेशन का काम करता है। अभी बताऊंगा, सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। इस रूल को जो है उसके अंदर संशोधन करने की बात की गई है। अब ये रूल जो है वो 1969 के अंदर ऐड किया गया था। अब आया समझ में। अब थोड़ी बहुत कहानी हम जान लेते हैं। खैर, कहानी शुरू होती है 28 मई से। भाई ऐसा हाँ क्या गया, आप ये कहानी समझिए ना, आपको कहानी समझोगे तब समझ में आएगा। 28 मई 2021 से ये कहानी शुरू होती है। कहानी शुरू होती है बंगाल से, बंगाल से और उड़ीसा से। देखिए उस वक्त 28 मई 2021 के वक्त बंगाल और उड़ीसा में तूफान आया हुआ था, चक्रवात आया हुआ था इसके कोस्टल रीजन के ऊपर। तो प्रधानमंत्री जो तूफान आया हुआ था, तो प्रधानमंत्री जी जो हैं, प्रधानमंत्री मतलब नरेंद्र मोदी जी यहाँ बंगाल में जाते हैं हालात का जायजा लेने कि चलिए देखते हैं कि कैसे हालात हैं। और जब ये हालात का जायजा लेने जाते हैं तो वहां पर ऑब्वियसली बंगाल में जाएंगे तो बंगाल के चीफ मिनिस्टर आकर उनसे रिपोर्ट देंगे भाई ये ये चीज़ें हैं, हमें इतने पैसे चाहिए या फिर ऐसे हालात हो रहे हैं, तो सारी चीज़ें वहां पर डिस्कस की जाएंगी वहां पे। क्लियर। तो प्रधानमंत्री जी पहुंचे बंगाल में, बंगाल में वेट किया उन्होंने 30 मिनट तक, ध्यान रखना उन्होंने 30 मिनट तक वेट किया। और 30 मिनट के बाद क्या है भाई, क्या सोचेंगे, प्रधानमंत्री बैठे हैं सोचेंगे कि अभी मुख्यमंत्री आएंगे, कौन है बंगाल के मुख्यमंत्री, ममता बनर्जी। तो उन्होंने सोचा, प्रधानमंत्री जी ने सोचा कि मुख्यमंत्री जी आएंगे और उनके साथ चीफ सेक्रेटरी भी आएंगे। चीफ सेक्रेटरी उस वक्त कौन थे, अल्पन, ये रही अल्पन बंदोपाध्याय। अल्पन बंदोपाध्याय जो है वो आएंगे और मिलेंगे प्रधानमंत्री मोदी जी से और रिपोर्ट देंगे। तो 30 मिनट के बाद ना तो अल्पन बंदोपाध्याय जी आए, तो यहां पर क्या है, मुख्यमंत्री जी आती हैं, मतलब कि ममता बनर्जी आती हैं और एक रिपोर्ट देके बस चली जाती हैं। अब वहां पर प्रधानमंत्री <coughs> सॉरी, तो वहां पर प्रधानमंत्री मोदी को बड़ा मोदी जी को बड़ा अजीब लगा कि ये क्या है यार, हमने तो 30 मिनट तक वेट किया और 30 मिनट के बाद बस एक रिपोर्ट देके चले गए, हम तो चीफ सेक्रेटरी का वेट कर रहे थे और चीफ सेक्रेटरी नहीं आए, भाई ऐसे कैसे चलेगा। क्यों अभी चीफ सेक्रेटरी, आप सोचोगे चीफ सेक्रेटरी होता कौन है और यहाँ पर चीफ सेक्रेटरी से मिलना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है। भाई चीफ सेक्रेटरी क्या सर सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन काम करता है क्या? तो समझिए जरा, चीफ सेक्रेटरी कौन होता है पहले तो ये समझो। जो अगर राज्य में बात करूं ना मैं, राज्य के अंदर, राज्य के अंदर नेताओं में, राज्य के अंदर नेताओं में, राजनेताओं में अगर मैं बात करूं सबसे बड़ा कौन होता है, सीएम होता है, ठीक है, सीएम होता है, चीफ मिनिस्टर। ऐसे ही सर IAS में, IAS में जिनको इनका कैडर कहां दिया जाता है, राज्य के अंदर दिया जाता है। तो राज्य में IAS का सबसे बड़ा ऊंचा पद कौन सा होता है, चीफ सेक्रेटरी का होता है, ठीक है, चीफ सेक्रेटरी का होता है, यानी सीएम के बराबर का ही लेवल होता है, यानी सीएम का एक तरीके का बहुत क्लोज कह सकते हैं कि ब्यूरोक्रेट होते हैं, यहाँ पर सारी नीतियां यही चलाते होते हैं एक तरीके का। ये तो चीफ मिनिस्टर जो है वो लोगों के सामने एक तरीके का फेस है, लेकिन पीछे की मशीनरी को चीफ सेक्रेटरी ही संभाल रहे होते हैं कि हाँ ऐसे ऐसे नियम चलाने हैं, ये न-, कि नई नीति लागू करनी है, इसको ऐसे लागू करनी है, सारे काम यही करते हैं। तो चीफ सेक्रेटरी इतना इंपॉर्टेंट होते हैं हर एक मुख्यमंत्री के लिए। उसका चीफ सेक्रेटरी जो जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, वही एक तरीके का राज्य को चला रहे होते हैं। इतनी बात होगी हमारी समझ में आ गई। अब क्या है, ये चीफ सेक्रेटरी आए ही नहीं, चीफ सेक्रेटरी नहीं आए तो इन प्रधानमंत्री मोदी जी गए, तो प्रधानमंत्री मतलब वापस दिल्ली गए तो उनको बुलावा भेजा कि भेजिए भैया चीफ सेक्रेटरी जी को, मतलब, अ, वापस भेजिए, क्योंकि ये जो चीफ सेक्रेटरी जो है या फिर कहीं आईएएस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन ही तो आते हैं। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, UPSC का एग्जाम लेते हैं, UPSC का एग्जाम लेने के बाद यहीं से IAS, IPS, IFS officer को वो छांटते हैं, उनको सर्विस उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करते हैं, ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के बाद इनको राज्य के अंदर भेज दिए जाते हैं। लेकिन राज्य के अंदर जब भेजा जाता है तो इनको ये बात याद दिलाई जाती है कि जब आपको सेंट्रल गवर्नमेंट बुलाएगी तो आपको अपनी सेवा देने आना पड़ेगा, क्योंकि आप सेंटर के अधिकारी हैं। तो ये बात है। तो ये सेंटर के अधिकारी होते हुए भी जब सेंटर ने इनको बुलाया, दिल्ली बुलाया, तो ये गए नहीं। क्यों? क्योंकि 31 मई को जब वहां पे मुख्यमंत्री जी ने कहा कि देखिए 31 मई जो है ये रिटायर, रिटायर होने वाले हैं और हम इनको नहीं भेजने वाले हैं, तो इनको भेजा नहीं वहां पर। तो ये बात होगी। अब यहां पर जो है अभी समझाऊंगा, ये भेजने वाली बात के ऊपर ही अमेंडमेंट हो रहा है, इसी के ऊपर संशोधन किया जा रहा है। इतनी चीजें समझ में आई। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। देखिए इसके तहत अब ये जो रूल है ना, अमेंडमेंट किया जाएगा, इसके तहत क्या होगा, इसके तहत केंद्र सरकार IAS, IPS जो अधिकारी हैं जिनकी प्रतिनियुक्ति के माध्यम से स्थानांतरित करने हेतु राज्य सरकारों की मंजूरी लेने की आवश्यकता को समाप्त करने हेतु अभिभावी शक्तियों का अधिग्रहण करेगी। काफी हिंदी हो गई, शायद आपको समझ नहीं आएगी, मैं समझा देता हूं। देखिए IAS IPS को जब वापस बुलाया जाता है ना कि भाई आइए हमारे पास आपकी, यहाँ पर आइए, हमें आपकी जरूरत है, तो जब IAS IPS अधिकारी जा रहे होते हैं अपने राज्य को छोड़कर, अपने कैडर को छोड़कर, जो सेंटर में मतलब कि सेंटर में बुलाया गया है, तो इनको एक अनुमति लेनी पड़ती है, मतलब कि चीफ सेक्रेटरी हो गई या फिर कोई भी IAS IPS अधिकारी हो गए, उनको अनुमति लेनी पड़ती है, उनको अनुमति लेनी पड़ती है मुख्यमंत्री से कि भाई हम यहाँ हैं, जाने वाले हैं, एक आप एनओसी दे दीजिए, यानी एनओसी दे दीजिए कि हमें आपको कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, हम जा सकते हैं। तो यहाँ पर राज्य अगर अनुमति देता है तब जो IAS IPS अधिकारी हैं वो जा सकते हैं, वरना वो जा नहीं सकते। तो ये जो चीज है इसी के अंदर प्रावधान जो है, इसी के अंदर संशोधन किया जा रहा है, वो है रूल नंबर 6, इसी के अंदर अमेंडमेंट किया जा रहा है। क्लियर यहाँ पे। अब आगे चलते हैं। देखिए हमारे सामने तीन सेवाएं हैं, जैसे कि मैंने कहा एक IAS है, एक IPS है, एक IFS है, तीन प्रमुख सेवाएं हैं जिसके अंदर कैडर सुविधा मिलती है। थोड़ा बहुत हम इन चीजों को जान लेते हैं। ऑल इंडिया सर्विस ऑफिसर जो होते हैं वो रिक्रूट किए जाते हैं, वो किसके द्वारा? सेंट्रल गवर्नमेंट के UPSC के माध्यम से उनको रिक्रूट किया जाता है। अब जहां पर ये सेंटर के होते हैं तो इनको राज्य के अंदर जब भेजा जाता है तो इनके ऊपर राज्य और केंद्र दोनों के अधीन सेवा करने की जवाबदारी होती है कि आप राज्य की भी सेवा करेंगे और आप सेंटर की भी सेवा करेंगे। क्लियर।
अगला चीज, अगली चीज क्या है, देखिए अभी हाँ, ये जैसे मैंने कहा कि आई ओ आई एस को तो किसके द्वारा, DoPT, इसके द्वारा जो है वो कैडर प्रोवाइड करवाया जाता है। IFS और IAS को, आई, IPS को, IPS को क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर के द्वारा, और IFS को एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा जो है वो कैडर प्रोवाइड करवाया जाता है। तो यहाँ पर ये बातें हो गई। अब यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, एक यहाँ पर आपके सामने सेंट्रल डेप्यूटेशन कोटा ये लिखा होगा, इसका मतलब क्या है, देखिए राज्य, राज्य सरकार में जब कोई IPS IAS अधिकारी जब भेजे जाते हैं ना, तो राज्य सरकारों से एक बात, एक चीज़ पे साइन करवा ली जाते हैं कि आप हमें एक रिजर्वेशन देंगे, आप एक कोटा देंगे, आपको 40% कोटा हमें देंगे। देखिए यहाँ पर लिखा है कि 40% कोटा देंगे कि भाई हमें अगर कभी भी ज़रूरत पड़ी किसी भी IAS अधिकारी की, कभी भी IPS अधिकारी की। आप सोचेंगे कि सर सेंटर को क्यों जरूरत पड़ती है, देखिए सेंटर में भी तो विभाग है ना, स्वास्थ्य विभाग हो गया, रक्षा विभाग हो गया, तो वहां पर भी तो जरूरत पड़ती है। तो सेंटर ने कहा कि अगर हमें कभी भी किसी भी IAS IPS अधिकारी की जरूरत पड़ेगी तो आप चालीस परसेंट, चालीस परसेंट आपके पास अधिकारी हैं, मतलब कि जितने अधिकारी हैं उसका 40% अधिकारियों को आप हमारे पास भेजेंगे। फॉर एग्जाम्पल मानिए कि हरियाणा के अंदर 10 अधिकारी, 10 IAS अधिकारियों को भेजा गया था। अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि देखिए हमें जरूरत है, हमें IAS अधिकारियों की जरूरत है तो आप भेजिए। तो यहाँ पर 40% अधिकारी ही भेज सकता है हरियाणा सरकार, तो 40 में यानी चार, चार अधिकारियों को भेजा जा सकता है। तो ये बात है। अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या था, महाराष्ट्र गवर्नमेंट से तिरानवे, 93 अधिकारियों की मांग की थी, लेकिन भेजे कितने, लगभग लगभग 20 भेजे। तो यहां पर देख रहे हो क्यों नहीं भेज रहे, अब यहां पर समझना जरा। अब जब इनको भेजा जाता है ना IAS अधिकारी को, तो इनको एनओसी लेना पड़ता है, जैसे मैंने कहा नॉन ऑब्जेक्शन लेना पड़ता है यहाँ पर कि भाई ऑब्जेक्शन नहीं है, एक क्लियरेंस इनको लेना पड़ता है IAS अधिकारी को मुख्यमंत्री से। अब मुख्यमंत्री जब मुख्यमंत्री के पास जाते हैं तो मुख्यमंत्री कहते हैं एक मिनट करिए, मैं बात कर लेता हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट से कि अभी मुझे ज़रूरत है आपकी और आपको मैं नहीं भेज सकता, तो इसलिए वो भेजते नहीं है। क्लियर यहाँ पे तो वहां पर वो जा नहीं पाते क्योंकि वो रूल आ गया आपके सामने कि रूल में आ गया कि आपको एनओसी यानी यहाँ पर ये लेना पड़ेगा, एनओसी नॉन ऑब्जेक्शनल क्लियरेंस तो लेना ही पड़ेगा, अगर वो नहीं मिलेगा तब तक जा नहीं सकते। और इसी रूल का फायदा उठाया था ममता बनर्जी जी ने, क्योंकि भाई वो नॉन ऑब्जेक्शन क्लियरेंस उन्होंने दिया ही नहीं, इसलिए उन्होंने भेजा ही नहीं। अब यहाँ पर कोई पाबंदी तो है नहीं, अब इसी के ऊपर चेंज किया जा रहा है, जो अमेंडमेंट है, अमेंडमेंट जो मतलब जो संशोधन जो है वो इसी के ऊपर किया जा रहा है कि भाई अब नॉन ऑब्जेक्शन क्लियरेंस की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। भाई अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला है कि हमें IAS अधिकारी चाहिए, अभी के अभी चाहिए, एक टाइम दे देंगे, इस टाइम के अंदर चाहिए तो भेजना ही पड़ेगा, तो वहां पर नॉन ऑब्जेक्शन क्लियरेंस की जरूरत यानी एनओसी की तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी। क्लियर यहाँ पे। अब यही तो सारा का सारा पंगा अड़ गया कि भाई आप जो है, अब आप सोचेंगे कि IAS अधिकारी इतना इंपॉर्टेंट ही क्यों है? जैसे मैंने कहा ना कि देखिए अगर ये रूल पास हो जाता है, बेशक आने वाले टाइम में जो आने वाला टाइम है जिसके अंदर सत्र चलने वाला, बजट सत्र जो चलने वाला है, बेशक आराम से ये संशोधन करवाया जा सकता है। एक सिंपल संशोधन है ये, आराम से हो जाएगा, कोई इसमें दोहराया नहीं है। अब यहाँ पर अगर ये संशोधन हो जाता है तो भारत के फेडरल सिस्टम को इससे नुकसान होने वाला है, डेफिनेटली होने वाला है। क्योंकि आप सोचिए इलेक्शन चल रहे हैं, इलेक्शन चल इलेक्शन आने वाले हैं, और उस वक्त इलेक्शन आने वाले टाइम में सेंट्रल गवर्नमेंट में सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या कहा, एक मान ले कि हरियाणा के अंदर इलेक्शन, हरियाणा के अंदर दूसरी सरकार है, सेंटर के अंदर दूसरी सरकार है। अब यहाँ पर क्या किया सेंट्रल गवर्नमेंट ने, यहाँ के जो चीफ सेक्रेटरी को बुलावा भेजा कि हमें पास भेज दीजिए, और ये आ गए, और एनओसी यहाँ पर अब चाहिए नहीं क्योंकि रूल के अंदर प्रावधान मतलब संशोधन कर दिया। अब जब ये यहाँ पर आ गए सेंटर के अंदर तो सारी की सारी जो सेवाएं, जो मतलब कि जो पॉलिसी चलाई थी, जो स्कीम चलाई थी, वो तो धरी की धरी रह जाएंगी, क्योंकि ये चीफ सेक्रेटरी ही तो थे जो चीज़ों को संभाल रहे थे, मुख्यमंत्री तो भाई बहुत बुरी हालत हो जाएगी वहां पर। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो एक तरीके से इनका यूज कर सकती है इलेक्शन के टाइम में। और ऐसे ही IPS के अंदर, IPS के अंदर सबसे बड़ा अधिकारी, यानी यह कहें कि जो पुलिस के अंदर सबसे बड़ा अधिकारी कौन होता है, डीजीपी होता है। तो यहां पर जो है इनको बुला लिया जाएगा कि भाई आप भी आइए, बैठिए ऑफिस के अंदर, दिल्ली के अंदर। तो यहां पर हैंड टू माउथ सिचुएशन हो जाएगी मुख्यमंत्री जी के लिए, तो वो उस चीज को संभाल नहीं पाएंगे। तो ये चीजें हो रही हैं। तो सरकार ने कहा है कि देखिए अब यहाँ पर है, हम एनओसी को लागू ही नहीं करेंगे, सीधा के सीधे हमें भेज दीजिए, और एक पर्टिकुलर डेट डिसाइड की जाएगी, उस पर्टिकुलर डेट पे आपको भेजा जाना ही जरूरी है। तो ये अमेंडमेंट में किया जाएगा। ये आपके सामने सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएंगी। टेलीग्राम टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहां पर जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर। अब यहाँ पर थोड़ा बहुत पक्ष जानते हैं क्या होता है। अब यहाँ पर DoPT का कहना है कि देखिए हमें इसलिए चाहिए क्योंकि हमें IAS के अधिकारियों की कमी पड़ रही है, इसके लिए हमें मांगा है। तो एक्चुअल में देखा जाए तो 28 मई को जो मामला सामने आया था ना 2021 को, जैसे कि प्रधानमंत्री मोदी जी ने वेट किया, चीफ सेक्रेटरी से मिलेंगे, मिले नहीं, वहां पर उनको बुला बुलावा भेजा तो उनको बुलावा नहीं भेजा उन्होंने। तो यहाँ पर जब चीज़ें देखते हुए पाया कि भाई ये चीज़ें तो हाथ से निकलती जा रही हैं, कल को तो कोई और स्टेट बोल देगा। ऐसे ही हाल फिलहाल में हुआ ना, जैसे प्रधानमंत्री मोदी जी के सुरक्षा में जो बीच ब्रीच हुआ था, तो वहां पर जो पुलिस अधिकारी थे उन उन्होंने कोई अभी तक कुछ जवाब ही नहीं दिया वहां पर। और ऐसे ही जब बंगाल में जेपी जेपी नड्डा जी के ऊपर पत्थर पथराव हुए थे, उनकी गाड़ी को तोड़ दिया गया, तो वहां पर IPS अधिकारियों को जब बुलावा भेजा तो वहां पर बंगाल ने फिर बंगाल के चीफ जो चीफ मिनिस्टर हैं उन्होंने फिर से मना कर दिया कि हम नहीं भेजेंगे, हमें जरूरत है इनकी। तो ये सारी चीजें जो कर रही हैं ना, तो अब सरकार के पास या सेंट्रल गवर्नमेंट के पास बचता ही क्या है, यही बचता है ना कि भाई हम तो इस संशोधन के अंदर हम संशोधन के इस रूल के अंदर हम संशोधन कर डालें ताकि आप एनओसी के मतलब जरूरत ही ना पड़े, सीधा बुलावा भेजा हमने और आपको आना पड़ेगा इस चीज में। और इसके लिए जितने भी स्टेट हैं उनके फीडबैक मांगा गया है कि आप फीडबैक दीजिए। अब को काफी सारे भले ही देखिए बीजेपी जो है वो सेंटर के अंदर है, स्टेट के अंदर काफी स्टेट के अंदर बीजेपी है, और जिन स्टेट के अंदर बीजेपी है वो भी डर रही है इस रूल से। भाई क्या डरेंगे ना, क्योंकि देखिए आज भले ही सेंटर के अंदर बीजेपी है, आने वाले टाइम में भी कोई और गवर्नमेंट आ जाए वहां पे, तो और गवर्नमेंट आ जाए तब हमारा क्या होगा।
तो इस करके सेंट्रल गवर्नमेंट भी डर, मतलब कि जो स्टेट है जो बीजेपी की है वो भी इस चीज़ से डर रहे हैं। क्लियर। अब देखिए यहाँ पर कहा गया है कि देखिए सहकारी संघवाद की भावना के विरुद्ध है कि भाई आप जो है वो फेडरलिज्म के खिलाफ कर रहे हो ये चीज़ें। अब फेडरलिज्म के खिलाफ देखा जाए तो शुरुआत तो एक तरीके से स्टेट ने ही कर दी थी। स्टेट अगर वहाँ पर ईगो की बात आ गई थी, जो बंदोपाध्याय जी जो चीफ सेक्रेटरी हैं बंगाल के, उनको भेजा ही नहीं था, एक तरीके का ईगो की बात थी वहाँ पे। फिर तीन IPS ऑफिसर को नहीं भेजा था। ऐसे हाल फिलहाल में पंजाब का जो मामला सामने आया है, ये सारे मामले देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट को तो कोई ना कोई तो कदम उठाना ही था एक तरीके से देखा जाए तो। अब आने वाले टाइम में मे भी हो सकता है कि जो सत्र आ रहा है उसके अंदर संशोधन करके इस बिल को पास करवा लिया जाए और यहाँ पर संशोधन हो जाए। तो यहाँ पर कहा तो जा रहा है कि देखिए संशोधन हो जाएगा, तो यहाँ पर अगर ये बिल ये अगर हुआ रूल के अंदर संशोधन तो ये संघवाद के खिलाफ है, राज्य की शक्तियां कम कर दी जाएंगी, इसका यूज़ किया जाएगा एक हथियार के तौर पे, नौकरशाही का हथियार बना के यूज़ किया जाएगा। ऑब्वियसली हो सकता है, जैसे मैंने कहा ना, अगर इलेक्शन है तो इलेक्शन के टाइम में बुला लेंगे तो वहाँ पर हैंड टू माउथ सिचुएशन हो जाती है चीफ मिनिस्टर के लिए, तो वहाँ पर बहुत गड़बड़ हो जाएगी। तो केरला गवर्नमेंट ने इसका विरोध भी किया है। तो ये सारी चीज़ें थी आपके सामने। उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। समझ में आया तो लाइक करिए वीडियो को, अरे कहाँ गया, अरे लाइक करिए वीडियो को और सब्सक्राइब करिए चैनल को। साथ ही साथ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो शेयर कर दीजिए, शेयर वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। और आपको पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी, टेंशन मत लेना इस चीज़ की। टेलीग्राम का एक लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for watching this video.